दोस्तो स्वागत है आप सबीका बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम पड़े ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं बड़े खबर हाइकोड के इतियास में पहली बार गर्मी की चुटी में नहीं दाखिल होगी कोई जमानत अर्जी दायर नहीं करने की जानकारी दी गई है हाई कोड में गर्मी की चुट्टी 23 मैं से 20 जुन तक रहेगी इस बात को लेकर हाई कोड के वकीलों ने विरोध जताया है वही एड़ोकेड़ एसोसियेशन के अध्यच तता वरिया अधिवक्ता योगिस चंद्र वर्मा ने एक पत्र हाई कोड के मुखे नियादेश को दिया है उन्होंने पत्र में लिखा है कि हाई कोड की इतिहास में पहले बार गर्मी की चुट्टी के दोरान जमानत अरजी दायर करने से रोग दिया गया है उन्होंने हाई कोड नियामावले की नियम 4 का हवाला देते वे कहा कि गर्मी च चुटी के दोरान जमाना तरजी दायर करने का प्रावधान है लेकिन इस प्रावधान को नजर अंदाज कर गर्मी के चुटी के जमाना तरजी दायर करने से रोख दिया गिया है। इस कड़ी में कोविड-19 के करन अपनी जान गवाने वालों के आसरितों को कर्मचारे राजी बिमा निगम के तहट पारिवारिक पेंसन दे जाएगी। आपके जानकारे के लिए बता दे कि यह लाब 24 मार्च 2020 से लागो माना जाएगा और इस तरह के सबी मामलों के लिए यह सुविधा 24 मार्च 2022 तक उपलब्द होगी। इन व्यक्तियों के आसरित परिवारिक सदय से मौजुदा मांदंट के अनुसार, समन्दित करमचारी या, कामगार के वसद्धनिक वेतनिया, परिस रमिक के 90 पेंसन के बराबर पैंसन का लाब पाने के हगदार होंगे। बड़े कबर बिहार में साथ दिनों के अंदर मिल सकेगा कोरोना से हुए मौत के बाद मिर्तु पर्मान पत्र मुई के सचीव ने सबी जीलों को देश सकत निर्देश। कई जीलों में सरकारी अस्पतालों से भी कोरोना से मौत होने पर मिर्तु पर्मान पत्र देने में कपी समय सह होती है। मामलो का तुरन निप्टारा करे जिन जिलों में साथ दिन से ज़्यादा पुराने मामले लंबित पड़े हैं तो संबने डियम को इसका कारण इस पश्ट्रूप से बताना होगा अगर किसी वेक्ति की मौत होने के साथ दिन के अंदर मित्व पनमांत बत्र नहीं मिलता है तो डियम को स्वाई से देखना होगा इक वर बिहार में रासन कारदारियों को घटिया अनाज देने पर होगी कारवाई अब 24 घंटे में बदला जाएगा डियलर को मिला खराब अनाज खाय दे एवं उपभोगता सरक्चन विभाग के मंतरी लेसी सिंग ने कहा कि रासन कारधारियों को घटिया या गुनवत्ता हिन अनाज देने की कोशिश की गई तो डिलर और आने दोसियों के खिलाब कारवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि मुख्यमंतरे नितिश कुमार के मार्ग दसन में विभाग गरिबों को गुनवत्ता पून अनाज पूरी पारदर्सिता के साथ मोहिया कराने के लिए पूरी तरह से कित संकलिप्त है उन्होंने रासन कारधारी सबी लावकों से भी अनुरोद किया है कि प्रती व्यक्ति निर्धारीत मुप्त रासन का उठाव करे और सही माप तो लिया गुनवत्ता पून अनाज नहीं देने पर उसकी सिकायत समादित प्रकंड आपूर्ति पदादिकारी वह अनुमंडल अधिकारी समेथ जिला के सक्चम अधिकारियों से करे जिससे दोसियों पर त्वारित काराय की जा सके अब देश में नहीं होगी कोरोना वैक्सिन की कमी जुलाय में 20-25 कडोर टेके का उतपादन लच सिरम इंस्टिटूट ने दिया यह भरोसा जिहाँ सरकारी सुत्रों के हवाले से ऐसी खबर आ रहा है कि देश में वैक्सिन की कमी को मिटाने के लिए सरकार ने जुलाय महिने में 20-25 कडोर टेके के उतपादन का लच तई किया है जबकि अगा सितंबर में 30 कड़ो डोज के उत्पादन का लच्चताई किया है कल सिरम इंस्टिटूट अप इंडिया ने सरकार से कहा कि वह जून महिने में कोरोना वैक्सिन कोविसील की 10 कड़ो डोज उपलप्त करा देगा या जानकारी कमपनी के वरिष्ट अधिकारी के सोजन से मिली है साथ कमपनी ने कहा कि हमें यह सुचना देते वे खुशी महसूस हो रही कि हम जून महिने में कोविसील की 10 कड़ो डोज बनाने में सक्चम होंगी बड़े कबर नेजी जमिन पर पोदे लगाए पांस साल तक हर मैने पैसे और चापाकल लगाने का खर्च बिहार सरकार देगी जा बिहार में 33 फिजदी हरित आवरन का लच हासिल करने के लिए बिहार विकास विभाग मन्रेगा के तहट चालो वित्य वर्स में 2 करोड पोदे लगाएगा सरकार नीजी भूमी पर पोदारोपन करने वालों को प्रोचाहित करेगी ग्रामिन विकास विभाग ने बित्य विर्त्य वस के मुकाबले इस बार 80,000 पोदे अधिक लगाने का लच्च तय किया है ग्रामिन विकास मंत्री स्रवन कुआर ने बताया कि मन्रेगा में समाजी गवाने की योजना के तहद सबे 38 जिलों के प्रते ग्राम में सगन विक्चारोपन अवियान चलाए जाएगा योजना के तहद डेर कडोर लखड़ी वाले और 50 लाग भलदार पोदे लगाए जाएगे इसके साथ उनने गोशना की कि अनुमाने स्रेने के वेक्तियों के नीजी भूमी पर लगाए गए पोदो की सुरुक्चा है तू गेबियन के साथ सिचाई है तू चापाकल या ट्राले से पटवन की सवेदा ग्रामेन विकास विभाग देगा नीजी भूमी के मामले में यदि दो इकाई के कलस्टर दो सो मिडर की दोरी के अंदर उपलब हो तो उन दो इकाईों के लिए एक चापाकल के लिए सरकार अनुदान देगी बिहार के बच्चों पर आई आपत नई बिमारे M.E.S.C की सिकार बनने लगे हैं बिहार के मासूम अद्दक साथ की पहचान जिहां घातक बिमारे कोरोना के कारण अब बच्चों पर नई आपत आई है ब्लैक वाइट और योलो फंगस के बाद बच्चों में नई बिमारे फैलने लगी है डाक्टरों ने इसकी पहचान M.E.S.C. यानि कि मल्टी सिस्टम इंफलामेटरी सिंड्रोम इन चिल्डियन क तोर पर की गई है बिहार में इस नई बिमारे ने दस्तक दे दी है पटना में अब तक साथ बच्चों में या लच्चन पया जा चुका है पटना के अस्पताल में अब तक इस बिमारे से ग्रसित साथ बच्चे भरती हो चुके हैं डॉक्टर बता रहे हैं कि इस बिमारे की सिकार बनने का खत्रा 12 साल तक की उम्र वाले बच्चों में सबसे ज़्यादा होता है हाला कि 18 साल तक के बच्चों को ये विमारे हो सकती है बिहार के 8 जिलों में 10 से कम नई संक्रमित 130 प्रकंडों में कुरोना के मामले नगन्या बिहार के 130 परकंडों में कोरोना के नई संक्रमित नहीं मिल रहे हैं इन परकंडों में एतिहात के तोर पर जाज की नियमित प्रक्रिया जारी है वहाई 6 जिलों में दो दिनों से 10 से कम संक्रमित मिल रहे हैं जबकि कभी एतदिक संक्रमन के मामले वाले 9 जिलों में तेजी से स संक्रमितों की संक्या कमी हो रही है बिहार के नौ जीलों में पहले जहां 300-500 संक्रमित औसतन प्रती दिन मिल रहे थे वहाँ अब नई संक्रमित कम मिल रहे हैं इन जीलों में पट्ना बेगुसराई और अरंगाबाद भागलपूर पूर्वी चमपारान सारन मदुबनी पूर प्रणाबाद को छोड़ दे तो बाकी चो जीलों में 301 मैं को 10 से भी कम नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है बड़ी कबर सडक दुरगटना में घायल होने वालों को अस्पताल पहुचाने पर इनाम देगी सरकार बिहार सडक दुरगटना में घायल होने वाले लोगों की जान बचाने के लिए नई पहल करने जा रही है सरकार ने ये तई किया है कि दुरगटना में घायल होने वालों को अगर कोई वेक्ती अस्पताल तक ले जाता है तो उसे 5000 रुपिय का पुरुसकार दिया जाएगा पंजाब इस्टेट पावर कॉर्परेशन लिमिटेड ने कलरक जुनियर इंजिनियर और लाइन में समेद विभिन पदो पर भरती के लिए ओलाइन आवेदान कल याने 31 माई 2021 से शुरू कर दिये हैं इन पदो के लिए आवेदान के अंतिमतिती 20 जून 2021 है वहीं ओलाइन आव पांसु उन्चास कलर्क 75 जूनियर इंजिनियर और 170 असिस्टेंट लाइन में 290 असिस्टेंट सब इस्टेशन ओडेंट के लिए हैं साथ ये आवेदान सुल्क की बात करें तो दिवियांग और सी को छोड़ कर बाकी के लिए 944 रुपे रखे गये हैं और दिवियांग और सी के लिए 590 रुपे सुल्क रखा गिया है औलाइन आवेदान के लिए आप PSPCL के ओफिसल वेवसाइट पर जाकर आवेदान कर सकते हैं इसके साथ ही जो इस चैनल पर नए आया है चैनल को सब्सक्राब करके बगल वाले नोटिपिकेशन बेल को जरूर ओन कर ले ताकि रो